नमस्कर दोस्तो मैं उदेलाणफ एक बार स्वागत करता हूँ आप सभी का चहिते चानल इंडियन मुर्गी पालन परुड़ देखने वाले हरकिसान भाई और मुर्गी पालक भाई का आज के उड़े में तहे दिल से बहुत-बहुत स्वागत दोस्तो थमनेल देखा टाइटल पड़ा हाँ दोस्तो दुनिया का सबसे बहतरीन व्यावसाय है मुर्गी पालन का और दुनिया की सबसे बहतरीन ब्रीड है दोस्तो देसी मुर्गी हाँ दोस्तो आज आपके पास रोजगार नहीं है लेकिन आपको रोजगार चाहिए आपको गरीबी हटानी है व्यावसाय सूज नहीं रहा है ऐसे में दोस्तों देशी मुर्गी पालन इस व्यावसाय में एक ऐसी अद्भुत संकल्पना आपके सामने प्रस्तुत करने जा रहा हूं दोस्तों जिस माध्यम से आप भी आसानी से स्रिफ पांच हजार स्क्वेर फिट की ज गुंटा जमीन में वहां पर जो है दोस्तों फार्म तयार करके कमा सकते हो लेकिन इसके लिए करना क्या है करना कैसे है कौन सी बातों को फॉलो करना चाहिए और एक बहुत ही बड़ी और बढ़िया खुशकबरी यहां से आगे आप अकेले नहीं है खुद मैं आपको वीडियो शुरुआत से लेकर अंततक देख लिजिए मैं उसमें मेरा नंबर भी दूंगा जिस मार्ध्यम से आपको आगे क्या करना है किस तरह से मेरे साथ जुड़ना है वह भी बताया जाएगा इसलिए दोस्तों क्या आपको 10 लाग कमाने हैं क्या आपको लाखों का मुनाफ़ा कमाना है अगर हा तो दोस्तों यही वीडियो आपका नसीब बदल कर रख देगा इसके लिए वीडियो शुरुआत से लेकर अंततक देख लिजिए पसंद आया तो लाइक कीजिए किसान औ आप सभी किसान भाई और मुर्गी पालक भाईयों से हाथ जोड कर गुजारिश करता हूं दोस्तों आप सभी को मैं अपना मान चुका हूं मानता रहूंगा आप भी मुझे अपना और घर का सदस्यागर मानते हो तो कृपया सब्सक्राइब कर लिजिए इसके लिए इस वी कर दीजिए तक आने वाला हर वीडियो आपको समय समय पर मिलता रहे तो देखे दोस्तों ज्यादा समय जाया न करते हुए डायरेक्टली पॉइंट पर आता हूं और बारी के से आपको एक एक बात समझाता हूं मेरे साथ कैसे जुड़ना है मैं वीडियो के आखिर में आप आपको बता दूगा इसलिए वडियो आनता तक देख लिजें टो देखे दोस्तों आपको यहां पर जो जमीन का टुकड़ा है उसका निश्चें कर लेना है 5000 स्कूरिट की जमीन का टुकडा आपने वहां पर जो है दोस्तों निश्चित कर लिया तो पहले आपको करना है क्या है दोस्तों तो सभी तरफ से आपको फेंसिंग लगवा लेनी है फेंसिंग कैसे लगवानी है तो दोस्तों आपको वहाँ पर 6.5 फिट की लोहे की जाली इस्तमाल करनी है लोहे के जाली को अंदर वहाँ पर जो है दोस्तों जमीन में गाड देना है और तरह आख उटाकर भी वहाँ पर नेवला यद्याया कोई जो 9 highest- deepest क्या नाइलोन की जालि को इस C जाली कि जाती है तो इसके ऊपर जो बिल्र नेवला खड़ा ही रह नहीं पाता है। हो सकता और दूसरी बात जो यह जाली की कीमत दोस्तों बहुत सथी है इसलिए दोनु बातों पर यह UNSATA कि अभी इतना तो आपने कर लिया दोस्तो जाली वगारे बना लिए बात आती है शेड़ की तो शेड़ की फिट जमीन यानि एक गुंठा जमीन के टुकडे पर आपको पैक शेड बनाना है जहां पर हमारी मुर्ग या रात को विश्राम कर पाए इस हिसाब से दोस्तों साइस को आप कम ज्यादा ले सकते हो यानि कि 33 फिट लंबाई 33 फिट चवडाई 25 फिट लंबाई 40 फिट चवड लीजिए तो इतना कर दिया दोस्तों तो शेड कैसे बनाना है नीचे से PCC कर दीजिए नीचे काच के टुकुडे डाल दीजिए तकि नेवला अंदर ना आप आए उसके बाद आपको साइड से जो है दोस्तों जाली का इस्तमाल करना है रूपरी साइड के सीमेंट या टीन के पत्रों का भी इस्तमाल आपको करना होगा अगर आप इतना कर लेते हो दोस्तों तो इसका मतलब क्या है कि आपका शेड मजबूती से तयार हो गया मुर्गियों का वहाँ पर जो है दोस्तों संड्रक्षन करने के लिए लेकिन एक और बात बताता हूँ ये सभी बाते दोस्तों की गर्मी हो बरसात हो और सर्दी हो इसमें हमारी मुर्गियों को कोई टेंशन ना आए उनकी सुरक्षा हो पाए और शेड आयसा मजबूत बनाए कि बिल्ली बिल्ला कुत्ता हो या दूसरा कोई भी नेवला वगरे हमारी मुर्गियों को कोई भी दिक्कत पेशना कर पाए ऐसा मजबूस शेड़ बना दीजिए बस इतने ही मुझसे आप से अहां पर उम्मिद है ऐसा शेड़ बनाने के बाद जो जगह बचती है उसमें तकरीबन आड़बाय पाच के हिसाब से सहजल के पोदे या इस माध्यम से आपको आंधनी होगी मुझयों को फिड मिलेगा मुझयों को मेडिसिन मिलेगा जिस माध्यम से आपका फार्म बहुत ही गती से तरक्की कर पाएगा अभी बात आती है कि आड़ भाई पाच के हिसाब से कितने पौधे बैठेंगे तो तकरीबन दोस्तों यहां पर सव पौधे बैठ जाएंगे उसके बाद दोस्तों अंदरी रचना की बात करें तो 33 भाई 33 के आमुमन आपने चवडाई और लंबाई ली ऐसा मैंने पकड़ा है तो साधरन तोर पर यहां पर कितनी मुर्गिया बैठेंगे मुर्गियों की आगर बात करते हैं तो तीन फिट की चवडाईरी और साथ फिट की उचाई छोड़ दे तो तकरीबन सभी तरफ से आप दो फिट चार फिट चार फिट च जाएगी उसके बाद सामने वाले साइट जो थी वहां पर जो है आपको दर्वाजा रखने के कारण वश वहां पर एक 20-25 मुर्गिया कम बैठेंगी उसके बाद सिर के ऊपर की आगर बात करें तो तकरीबन वहां पर हर दो फिट पर एक पाइप डाल दोगे तो 33 फिट के 14 पाइप बैठते हैं उस हिसाब से 14 गुना पचास यानि 700 यानि कि तकरीबन वह 800 रेज 700 यानि 1500 मुर्गिया तो वहां पर जो है दोस्तों पाइप पर ही बैठ जाएंगी उसके बाद निचली साइड को आराम से वहां पर 1000 स्क्वेर फिट की जगह में 1000 मुर्गिया बैठने के लिए दिक्कत ने यानि 2500 की स्टेंथ हो जाएंगे आप आपके हिसाब से 2200 भी डाल सकते हैं इस हिसाब से दोस्तों हमारा पैक शेर और बाहरी रचना तो कम्पलीट हो गए उस हिसाब से दोस्तों अभी यह काम का पूरा होने के बाद हमें कितने मुर्गियों से शुरुआत करने हैं वह भी सबसे महत्यो पुर्ण बात है यह संकलपना है दोस्तो 50 मुर्गियों की 50 देसी मुर्गिया और 10 देसी मुर्गिये मुझे चाहिए इतना आपने कर लिया तो बाकी मेरी responsibility दोस्तो मार्गदर्शन मैं करूंगा सभी बाते समझाओंगा उस माध्यम से आप आगे बढ़ पाओगे लेकिन मेरे साथ आपको कैसे जुड़ना है यह मैं वीडियो के समापती तक आपको जरूर बता दूँगा अभी इसके साथ सबसे महत्तो पूर्ण बात है कि 100 अंडो वाले semi-automatic incubator लेने पड़ेंगे तो इससाब से 700 अंडो के पाच incubator हमें ले लेने हैं दोस्तो ताकि हमें दिक्कत पेशना है उसके बाद दोस्तो हमें क्या करना है कि हर महां हमारे पास अंडो की संख्या कितनी generate होती है वह देखना पड़ेगा इससाब से अगर देखोगे तो 50 मुर्गिया होगी तो तकरिबन 23-24 अंडे तो प्रति दिन मिलेंगी यानि हर महा 720 अंडे अभी कैसा होता है मुर्गी पालन के व्यावसाय होगा या कौन से व्यावसाय में जो सोचा जाता है वैसे ही होगा आईसी तो कोई बात नहीं है फि 600 अंडो की बात करें तो इन 600 अंडो के माध्यम से 600 चूजे तो प्राप्त नहीं होगे हमारे इंकुबेटर के आनुसर 75 पतिशत कम से कम आपको रिजल्ट मिल जाएगा यानि 450 चूजे आपको प्रति महा मिलेंगे इन चूजों को आपको 6 महा तक बढ़ा करना है दोस्तो और भी 50 मर गये तो कम से कम 400 तो आपको बेचने के लिए मिल जाएंगे 400 के हिसाब से एक साल में 12 महा होती यानि एक साल के भीतर आप 4,800 को बेच सकते हो अभी उनको छोटे पन से बढ़ा करने तक होने वाला खर्चा माइनस कर दे तो एक मुर्गी को 400 रुपे का रेट मुर में 300 लेकिन आउसत 200 ही पकड़ लेती यानि 4800 गुना 200 यानि 18 साल आपको सभी खर्चा जाने के बाद वहां पर 9,60,000 की आमदनी होती है और रही बाद अमरूद और जो दोस्तों सहजिल के पोधे लगाए है उस माध्यम से आप प्रती पोधा 500 की आमदनी 6 महा के बाद कर प उपर के 10,000 छोड़ भी दे तो 10,000,000 का मुनाफ़ा कमाने से आपको कोई भी नहीं रोक पाएगा क्या मुश्किल है दोस्तों इसमें इंकुबिटर में अंडे रखना चूजे निकालना ब्रूडिंग करना फिडिंग देना कुछ भी तो नहीं और कुछ भी तो नहीं है तो इसका मतलब है दोस्तों कहां 10,000,000 के लिए इतना दोस्तों परेशान हो रहे हो आज तक आपके साथ कोई नहीं ता मुझे मालूम है लेकिन आज से मैं हूँ दोस्तों आपका यह भाई आपको सदेवर वहां पर मदद करने के लिए तयार है मेरे साथ जुडने के लिए आप वाट्सअप नंबर 84-82-62-62 इस पर वाट्सअप पर पता भी भेश सकते हैं और मुझे से डारेक्टली बात करने के लिए यही नंबर है चोरा सीकिस-82-62 कॉल कर लिजे मैं आपको सभी बाते समझाऊंगा और मेरे साथ जुडने का तरीका भी बता दूँगा देखें दोस्तों एक दूसरे के साथ काम करेंगे तो विचारों का आदान प्रदान होगा और हमें आगे बढ़ना है हमें आगे बढ़ते हुए दोस्तों पिछली बातों को छोड़ देना है हमारे पास क्या नहीं है इससे आचा हमारे पास क्या है इसको लेकर आगे बढ़ना होगा और सबसे महत्वपुर्ण दूसरी बात दोस्तो जिद हमारे अंदर होनी चाहिए आत्म विश्वास हमारे अंदर होना चाहिए यह पचास मुर्गया भी साल भर के भीतर दस लाग का मुनाफ़ा आपको कमा कर दे सकती है आप 10,000 के लिए किसी के पास काम कर रहे दिक्कत की बात नहीं है लेकिन आपको किसने कहा कि आपको अमीर बनने का हक नहीं है आपको किसने कहा कि आप मालिक नहीं बन सकते हो दोस्तो ठान ली तो परबत को भी चीर कर आप निकल सकते हो लेकिन ठानना होगा, विश्वास रखना होगा खुद पर और उस हिसाब से आपको महिनत करनी होगी तो ही आप कर पाओगे नहीं तो वजह बताने वाला यह हुआ वह हुआ ऐसा बताने वाला व्यक्ति अपनी पूरी लाइफ में दोस्तों कभी भी सेटल नहीं हो सकता है जिनको बड़ा बनना है वह जो है दोस्तों अडिक विश्वास के साथ समस्याव को भेद कर आगे निकलते हैं जिनको बड़ा बनना ही नहीं है वो दोस्तों समय का आपको कारण देंगे कि इसकी वजह से वह हुआ उसकी वजह से वह हुआ ऐसा कुछ भी नहीं होता है सफल व्यक्ति आपको कारण नहीं बताता है तो सफलता प्राप्त करने के कारण गिनाता है इसलिए दोस्तों आपको यहाँ पर इतनी ही बात बताता हूँ कि यहाँ से आगे आपको हर साल 10 लाग का मुनाफ़ा कमा कर देने का वायदा मेरा रहा अगर आप सही तरीके से महिनत करते हो और मेरे साथ जुड़ते हैं तो तो इस विडियो के बारे में आपकी क्या राय है विचार है कमेंट सेक्षन में लिखकर भेजिये और मेरे साथ जुडने के लिए नंबर नोट कर लिए 84- tadi-ês2 62-62 वीडियो कैसा लगा कमेंट सेक्षन में लिखकर भेज़ते हो पसंद आया होगा तो लाइक कीजे किसान और पहुचाने के लिए शेयर कर दीजे सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को ओल कर दीजे ताकि आने वाला हरुड़ी आपको समय समय पर मिलता रहेगा तो दोस्तो ऐसा एक नया वड़ी लेकर मैं आपका दोस्त उदेलाड आप सभी के चहीते चानल इंडियन मुर्गी पालन पर आपको मिलता रहूँगा तब तक के लिए मेरे हरकिसान भाय और मुर्गी पालक भाय का आज कुड़म तह दिल से बहुत बहुत आभा